केरल में पिछले कुछ सप्ताहों के दौरान काली मिर्च का भाव तेज होने से उत्पादकों को राहत मिली है। लंबे समय से भाव नरम होने के कारण उत्पादकों पर भारी दबाव बना हुआ था। कीमतों में इस बढ़ोतरी को अप्रत्याशित माना जा रहा है, क्योंकि नई फसल की कटाई तैयारी का अभी पीक सीजन चल रहा है। ऐसे में काली मिर्च का भाव चालीस हजार से पचास हजार रुपये प्रति क्विंटल चल रहा था, मगर पिछले तीन सप्ताह के दौरान उछलकर साठ हजार रुपये प्रति क्विंटल पर पहुंच गया। वायनाड में पिछले दो दशकों के दौरान काली मिर्च का उत्पादन लुढ़ककर महज दस प्रतिशत रह गया है, क्योंकि रोगों कीड़ों के साथ साथ प्रतिकूल मौसम से भी वहां फसल को भारी क्षति हुई है। आगामी समय में भी इसका दाम ऊंचा और मजबूत रहने की संभावना है, क्योंकि इसके उत्पादन में गिरावट आने के संकेत मिल रहे हैं। वायनाड जैसे प्रमुख उत्पादक क्षेत्र में काली मिर्च का भाव तेज होने से खपत केंद्रों पर इसका सकारात्मक असर पड़ सकता है। वायनाड जिले में मौसम की हालत पूरी तरह अनुकूल नहीं रही। काली मिर्च का भाव ऊंचा होने के कारण विदेशों से इसका आयात बढ़ने की संभावना है। Bureau report, Market Times TV.